Haryana की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें STV Haryana news.
नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं नंदिनी मिश्रा आपके साथ। बीते 7 महीनों से दिल्ली की दहलीज पर बैठे किसान सरकार से कृषि कानूनों को वापस लेने की मांग कर रहे हैं और इस दौरान कई किसान अपनी जिंदगी से हार भी गए हैं, लेकिन इस सबके बावजूद आंदोलन का समाधान अभी तक नहीं निकला है। देखिए रिपोर्ट।
तीन कृषि कानूनों को रद्द करने और एमएसपी को लेकर नया कानून बनाने की मांग कर रहे किसान 7 महीने से दिल्ली की सीमाओं पर बैठे हैं। किसान आंदोलन के दौरान किसानों की मौत का सिलसिला भी रुकने का नाम नहीं ले रहा। टीकरी बॉर्डर पर रात के समय एक और किसान की अचानक तबीयत खराब होने के कारण मौत हो गई। मृतक किसान की पहचान पंजाब के लुधियाना जिला निवासी सुखविंदर के रूप में हुई। 45 साल के सुखविंदर पिछले लंबे समय से टीकरी बॉर्डर पर किसान आंदोलन में शामिल थे। उनकी तबीयत खराब होते ही उन्हें बहादुरगढ़ के सामान्य अस्पताल लाया गया, जहां चिकित्सकों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। बहादुरगढ़ के सामान्य अस्पताल में मृतक का पोस्टमार्टम किया गया। सुखविंदर की मौत के कारणों का अभी फिलहाल पता नहीं चल पाया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ये साफ हो सकेगा कि आखिर सुखविंदर की मौत किस वजह से हुई है। वहीं किसान नेताओं ने सरकार से सुखविंदर को शहीद का दर्जा दिए जाने और उसके पीड़ित परिवार को आर्थिक सहायता देने की मांग की है।
हमारा किसान था पंजाब में, गाँव के गांव है उनका, जिला लुधियाना, सुखविंदर सिंह सन ऑफ हरनाम सिंह। रात खाना खुना खा के सुबह तो उसके बाद उसका तकलीफ हुई थोड़ी सी, इस करके उसकी मौत हो गई है। वो हमारे 500 के लगभग किसान शहीद हुए हैं, उनकी कतार में ये भी चले गए हैं। हमें बहुत दुख है। सो इस करके मोदी सरकार को हजे कोई उनके कान पर जूं नहीं सरक रही। इतने हमारे किसानों की, देश की अन्नदाताओं की जान चली जाए तो ये मोदी सरकार ऐसे ही कुंभकर्ण की नींद सुती रहे तो सानू इसका बहुत बहुत दुख है। इसलिए और कितनी की जान लेनी है हमारी मोदी सरकार ने कि कब ये जेह्ड़े कृषि विरोधी तिन्ने काले कानून रद्द होंगे। तो इस करके रोजाना ही हमारे परसों एक मजदूर की मौत हो गई है, रात किसान की मौत हुई है, इससे पहले बहुत सारी मौतें हो गई हैं। तो इसलिए जो है मोदी सरकार को देश के अन्नदाता से कुछ ना कुछ सोचना चाहिए, जो मांग है वो मान लेनी चाहिए।
वहीं जहां टीकरी बॉर्डर पर किसान आंदोलन जारी है, कुंडली बॉर्डर पर भी किसान पिछले 7 महीनों से सर्दी और गर्मी में अपनी मांगों को लेकर बैठे हुए हैं। अन्नदाता और सरकार में कई महीनों पहले बातचीत का सिलसिला शुरू हुआ था, जो अब बिल्कुल खत्म सा है। वहीं किसान भी अपनी मांगों से पीछे हटने को तैयार नहीं। इसी को लेकर रविवार को दादा भैया मंदिर में सिंघू बॉर्डर पर रास्ता खुलवाने के लिए महापंचायत का आयोजन किया गया।
स्थानीय लोगों ने किसान सरकार से रास्ता खोलने की अपील की। स्थानीय लोगों ने कहा कि इस बॉर्डर को जाम हुए 7 महीने हो चुके हैं। अब किसानों और सरकार को एक तरफ का रास्ता खोलना ही पड़ेगा। इसके कारण हमारे क्षेत्र के सभी काम धंधे ठप हो गए। अब इस जाम को और आगे ले जाना हमारे बस की बात नहीं रही।
हमारा विषय ये था कि जैसे हमारे 7 महीने से यहाँ फैक्ट्रियाँ और हमारे जो अपने काम धंधे हैं, जैसे मेरा बिल्डिंग मेटल का काम है पिछले 14-15 साल से, और कुछ तो हमारा कोरोना काल की वजह से हो गया और कुछ 7 महीने से जो रोड बंद है ना, तो हमारा जो लाखों रुपए का नुकसान हो गया। और इस एरिया की 268 के आसपास फैक्ट्री यहाँ से जो है ना शिफ्ट होकर चली गई है, जो कभी वापस नहीं आएंगी। अब हमने यहाँ किसानों से भी बातें की हैं, लेकिन ये भी हमारी सुनवाई नहीं कर रहे और सरकार भी हमारी सुनवाई नहीं कर रही। तो इसलिए हमने जो है अपने बेस पे हमने एक कमेटी का गठन किया है और उसी के लिए हम जो है जनसंपर्क अभियान ये हर एक गांव में जाके हर एक गांव में कमेटी बना रहे हैं और लोगों का हम अपना जो है ना अपने बेस पे इसको एक तरफ का रास्ता खुलवाने के लिए हम ये गांव-गांव में जाकर एक एक आदमी से मिलकर और हम ये मीटिंग कर रहे हैं और अपने इस आंदोलन को मजबूती दे रहे हैं।
कौन सा रास्ता?
क्योंकि टाइम पीरियड की अगर हम बात करें ना, तो टाइम पीरियड हमारे को भी ये नहीं पता था कि हमारे साथ भी ऐसा ऐसा टाइम आ जाएगा। इतने टाइम तक हमने भी इनको मदद की है शुरू में, जैसे मेरा वाटर टैंकरों का भी काम है।
महीने से हमारा जो काम है वो इनकी वजह से काफ़ी प्रभावित हुआ है। हमारे को माल लाने में, ले जाने में और आवाजाही में काफ़ी दिक्कत है और समय का बहुत ज़्यादा दुरुपयोग हो जाता है सामान लाने लाने में, और ग्राहक जो है वो हमारे स्थान तक पहुंच नहीं पाता। इससे व्यापार में काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है। पिछले 6-7 महीने से हम इस चीज़ से खासे प्रभावित हैं। हमारा सरकार से यही अनुरोध है कि एटलीस्ट एक तरफ का रास्ता खुलवा के निर्विवाद जो रास्ता है उसका धारा प्रभाव यातायात जो है वो सुचारू कराया जाए और जितने भी काम करने वाले जो प्रभावित हैं उनको उससे कुछ राहत जरूर।
तो कल रास्ता खोलना पड़ेगा। इसके लिए कड़ा संदेश जो है ना हमें सरकार को भी किसान भाइयों को भी दे रहे हैं, या तो जल्द से जल्द ये कार्य कर दे, नहीं तो जनमत इकट्ठा होके फिर कोई ना कोई निर्णय लिया जाएगा और फिर वो निर्णय क्या होता है वो फिर सरकार और ये किसान भाई खुद जिम्मेवार होंगे।
तो हरियाणा गांव की महापंचायत है, वो भी हम ही चला रहे हैं उसको। तो यहाँ पे आज कुंडली गांव में आने का मुख्य उद्देश्य ये था कि भाई जो एक तरफ का रास्ता हम अपना डिमांड करते हैं, सिंघू बॉर्डर जो पिछले 7 महीने से बंद पड़ा है, अब उसको एक तरफ से खोलना ही पड़ेगा सरकार को और किसानों को मिलके, क्योंकि हमारी समस्या की कोई एक लिमिट है। हमने बहुत साथ दिया किसानों का, हम अब भी उनका विरोध बिल्कुल नहीं करते, परंतु हम एक बात 100% कहेंगे कि एक तरफ का रास्ता तो हमें चाहिएगा, क्योंकि उद्योग धंधे चौपट हो गए, काम धंधे पूरी तरह चौपट हो गए हैं और अब इस चीज को और आगे तक लेके जाना बहुत ही मुश्किल है।
किसान आंदोलन को लेकर लगातार सरकार की तरफ से आरोप लगते रहे हैं कि अब आंदोलन ने राजनीतिक रूप ले लिया है। वहीं किसान नेताओं का कहना है कि सरकार उनके आंदोलन को शुरू से ही खत्म करना चाहती है और उनकी जो मांगे है वो उसको लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं।
इस आरोप प्रत्यारोप के दौर में सैकड़ों किसान दिल्ली बॉर्डर पर बैठकर अपनी जान गंवा चुके हैं। ऐसे में एक सवाल तो वाजिब दिखता है कि कब तक अन्नदाता अपनी जान गंवाते रहेंगे और इस आंदोलन का समाधान कब निकलेगा। Bureau report, Haryana news.
Kisan andolan में अब तक 26 नवंबर 2020 से दिल्ली के बॉर्डरों पर धरना जारी। किसानों और सरकार के बीच 12 दौर की वार्ता हुई। 12 दौर की वार्ता से नहीं निकला कोई हल। 12वें दौर की वार्ता के बाद नहीं हुई कोई बातचीत। 30 जनवरी को पीएम ने कहा, किसानों से एक कॉल की दूरी पर हैं। 26 जून 2021 को आंदोलन के 7 महीने पूरे। 26 जून को किसानों के राजभवनों के सामने मार्च। देश भर में राज्यपालों को सौंपा ज्ञापन। आंदोलन में अब तक करीब 540 किसानों ने गंवाई जान। आंदोलन की और तेज करने की चेतावनी।
तो आंदोलन में कई किसानों की जान भी गई। आंदोलन अभी भी उसी कगार पर है जहां से शुरुआत हुई थी, यानी कि जो समाधान का रास्ता है वो अभी दूर दूर तक नजर नहीं आता। हमारे सहयोगी रवि चंडीगढ़ से हमारे साथ जुड़ गए और लाजपत हमारे साथ जुड़े हैं सोनीपत से। सबसे पहले रवि, आपसे जानना चाहेंगे, देखिए लगातार प्रदर्शन किसानों का जारी है, आंदोलन किसानों का जारी है, इतने किसानों की जान अब तक जा चुकी है, लेकिन क्या कारण माने कि अभी तक यह आंदोलन जो है किसी कंक्लूजन तक नहीं पहुंचा है? जहां से शुरू हुआ था वहीं पर ही अभी भी।
जी बिल्कुल, देखिए नंदनी, लगातार 7 महीने जो है हो चुके हैं किसान आंदोलन को चलते हुए। जिस प्रकार से कई उतार चढ़ाव इस आंदोलन में देखने मिले। सबसे शुरुआती दौर की जब बात करें तो जो पीपली में जो लाठीचार्ज हुआ था किसानों पे और किसान प्रदर्शन करने गए थे, उसके दौरान से ही ये आंदोलन धीरे धीरे रफ्तार पकड़ता हुआ नजर आ रहा था। कहीं ना कहीं बाई इलेक्शन हुए, उसके बाद से जब पंजाब के किसान दिल्ली कूच करने लगे तो हरियाणा के किसानों ने उनका बखूबी साथ दिया। कहीं ना कहीं दिल्ली तक जाने की अहम भूमिका जो किसानों की हरियाणा के किसानों ने निभाई है। और उसके बाद से ही लगातार जो 10-11 दौर की जो वार्ता हुई है उसके बाद बावजूद कोई जो निष्कर्ष नहीं निकला है। कहीं ना कहीं किसान जो नेता हैं, किसान जो है वो साफ तौर पे चाहते हैं कि ये तीनों जो कृषि कानून हैं ये रद्द हों और सरकार चाहती है कि इनमें कुछ ना कुछ बदलाव करके आपको दिए जाएं। किसी भी हालत में कानून जो रद्द है वो सरकार की तरफ से नहीं किए जाएंगे, इनमें अमेंडमेंट जरूर किया जा सकता है। जिस प्रकार से सरकार लगातार कहती हुई आई है, खामियां जरूर हो सकती हैं, लेकिन आप हमें इनकी खामियां बताएं और खामियां दूर करने का काम हमारा है। लेकिन किसान टसमस नहीं हो रहा। किसानों की सिर्फ एक ही मांग है कि तीनों कृषि कानून है वो रद्द हों और इसके अलावा जो इनकी जो है मिनिमम जो सपोर्ट गारंटी है वो एमएसपी है, वो इनको मिलनी चाहिए।
जी
तमाम जो फसल है उनको एमएसपी पर इनका जो है उनको जो दाम है वो मिलना चाहिए, मंडियां बरकरार रहनी चाहिए, आड़ती के साथ इनके रिश्ते अच्छे रहने चाहिए।
जी
तमाम इस प्रकार की जो मांगे हैं वो किसान लगातार करते आ रहे हैं। कहीं ना कहीं सरकार एक बात जरूर कह रही है कि हम अमेंडमेंट जरूर कर सकते हैं, लेकिन कृषि कानून वापसी नहीं होगी।
जी जी, यही टकराव की बड़ी वजह है कि दोनों पक्षों में से कोई भी झुकने को तैयार नहीं है और दोनों ही पक्ष अपनी अपनी बातों पर अड़े हुए हैं।
जी।
अब मैं सीधे लाजपत का रुख करूंगी। लाजपत, सोनीपत जो मेन बिंदु, मेन सेंटर पॉइंट इस आंदोलन का, लगातार सिंघू बॉर्डर जो है ब्लॉक है और इस आंदोलन के बीचों बीच अब जो लोकलाइट्स हैं, जो सोनीपत के लोग हैं, वो अब कहीं ना कहीं आवाज उठाने लगे हैं कि अब सिंघू बॉर्डर को खोला जाए।
कि जो यहाँ पर जी बिल्कुल नंदनी, यहाँ पर जो है औद्योगिक क्षेत्र काफी बड़ा है, जो यहाँ से फैक्ट्री पलायन कर चुकी है, जिनके यहाँ पर व्यापार थे वो काफी परेशान हो चुके हैं, जिनके यहाँ पर व्यापार जो है वो ठप हो चुके हैं।
लाजपत जी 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 बोलिए।
कोरोना जैसी महामारी लगा लीजिए, लॉकडाउन लगा लीजिए या किसान आंदोलन लगा लीजिए, तीनों का काफी बड़ा असर देखने को मिला है। उस बात को लेकर जो आसपास के लोग हैं वो मजबूत हो चुके हैं। अब पंचायतें हो चुकी हैं, बैठकों का दौर जारी है। अब दो पक्ष हो चुके हैं, दो पक्ष, एक तरफ तो जो किसान आंदोलन को मजबूत करने के लिए, दूसरा पक्ष है जो एक तरफ का रास्ता खुलवाने के लिए। तो लगातार अब दो टूक दिखाई दे रहे हैं।
हम्म
दो टूक इसलिए कि एक जो क्षेत्र है, जो जिला सोनीपत है, इसमें भी कहीं ना कहीं काफी पीड़ित दिखाई दे रहे हैं। इसका सीधा सा असर जो है नंदनी, अब जो पंचायती चुनाव होने हैं उन पर भी असर दिखाई देगा, क्योंकि जो गांव में भी है अब दो गुट दिखाई दे रहे हैं। गांव में दो गुट इसलिए कहेंगे कि एक आंदोलन के पक्ष में है, एक विपक्ष में है, तो इस पर भी काफी खींचातानी होगी, पंचायती चुनाव पर भी असर दिखेगा। और जो अगर बात करें आंदोलन की, तो प्रशासन की तरफ से और सरकार की तरफ से अनेक तरह के यहाँ पर डिपार्टमेंट लगाए गए हैं, खुफिया विभाग है या अनेक तरह के ऐसे डिपार्टमेंट है जिनकी पैनी नजर है, हर शरारती तत्वों पर पैनी नजर है। अर्धसैनिक बल की जो यहाँ पर टुकड़ियां लगाई गई हैं, मैं आपको लाइव तस्वीरों में दिखा दूं कि जो यहाँ पर ये जो पुलिस का नाका है जहाँ से किसान आंदोलन शुरू होता है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो गाड़ी है वो एक एक गाड़ी को यहाँ पर चेक किया जा रहा है, पूर्ण तरीके से दिखाकर आपको लाइव तस्वीर में दिखा दे कि ये जो है प्रशासन की तरफ से जिनकी ड्यूटी लगाई गई है, एक एक व्यक्ति पर पूरी पैनी नजर है।
हम्म
ये देख सकते हैं कि एक एक व्यक्ति से पूछा जा रहा है कि आंदोलन में जा रहे हैं या कहाँ जा रहे हैं, क्योंकि दिल्ली के लिए मुख्य रास्ता है ये देख सकते हैं मुख्य रास्ते पर ये दिल्ली के जाने वाली गाड़ियां हैं तो काफी परेशानी सहन कर रही हैं। ये दिल्ली जो या व्यापारी है उनकी गाड़ियां हैं, यहाँ पर जाम की स्थिति बनी रहती है। यहीं से आंदोलन शुरू होता है जो करीब 10 किलोमीटर का दायरा है, जो किसान बैठे हुए हैं। आपको दिखा दे अर्धसैनिक बल, ये फायर की गाड़ी लगाई हुई है, एक गाड़ी यहाँ पर परमानेंट है, ये फायर की गाड़ी है। अर्धसैनिक बल भी दिखा दें आपको, अर्धसैनिक बल की भी यहाँ पर टुकड़ियां लगाई गई है ताकि जो आसपास का जो क्षेत्र है उनमें टकराव की स्थिति ना बने। ऐसे ये अर्धसैनिक बल की टुकड़ियां हैं और ये जो पूरे जो धरना चल रहा है इसके चारों तरफ है।
जी
इसी तरीके से जो गांव के आंचल हैं उनमें भी अर्धसैनिक।
जी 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 हैवी सिक्योरिटी है वो लगातार जो है बनी हुई है, लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल यही खड़ा होता है कि सिर्फ फोर्सेस तैनात कर देने से या पैनी नजर रखने से क्या हो जाएगा? समाधान निकालने के लिए कोई ब्लूप्रिंट या कोई रास्ता है सरकार के पास? लाजपत, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। अब मैं रुख करूंगी चंडीगढ़ से हमारे सहयोगी रवि लगातार बने हुए हैं। रवि, देखिए, चाहे कितने भी कारण हो, चाहे कैसा भी टकराव हो, लेकिन देश के इतिहास में किसानों का ये पहला ऐसा आंदोलन है जो इतना लंबा चला है। और भले ही बीजेपी के नेता या सरकार से जुड़े हुए मंत्री ये दावे करते हों कि ये जो है राजनीतिक खेल चल रहा है या विपक्षी पार्टियों द्वारा ये राजनीतिक खेल रचा गया है, लेकिन सवाल यही खड़ा होता है कि राजनीति हो सकता है कुछ लोग कर रहे हो, लेकिन हजारों की संख्या में जो गांव-गांव से किसान इस आंदोलन के साथ जुड़े हैं, हर एक किसान राजनीति नहीं कर रहा है, इसलिए उनकी सुनवाई कम से कम होनी चाहिए।
जी बिल्कुल निसंदेह नंदनी, क्योंकि जिस प्रकार से लगातार 7 महीने हो गए, एक बड़ा जो टाइम होता है, तमाम मौसम की मार झेली है, सर्दी की बात करें, बारिश की बात करें, आंधी तूफानों की बात करें, यहाँ तक कि जो किसानों के जो टेंट थे, जो तंबू थे, वो भी उड़ गए। कि उसके बावजूद <coughs> माफ कीजिएगा, उसके बावजूद जो है किसान डटे हुए हैं, कहीं ना कहीं जो अपनी मांगे हैं उनको लेकर अड़े हुए हैं।
जी
हालांकि ये जो हट की स्थिति दोनों तरफ से जो है किसानों की तरफ से भी बताई जा रही है और सरकार की तरफ से बताई जा रही है। सरकार कह रही है कि हम जो है कृषि कानून है वो वापस नहीं लेंगे, किसान कह रहे हैं कि कृषि कानून वापस लेने पड़ेंगे। हालांकि राजनीति की जो बात कहीं ना कहीं सामने आ रही है, कुछ राजनीतिक दल हैं वो इस मौके को भुनाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं नंदनी। कहीं ना कहीं उनको एक जो गोल्डन चांस है वो यहां मिला है किसानों के जरिए, अपनी जो खोती हुई साख थी उनको बचाने के लिए किसानों के साथ जुड़े हुए लोग जरूर हैं इसमें, लेकिन तमाम जो लोग हैं वहां, जो किसान नेता हैं, जो किसान हैं वहां जो बॉर्डरों पे डटे हुए हैं, तमाम लोग राजनीतिक नहीं हो सकते। कहीं ना कहीं सरकार को भी सुनना चाहिए। जिस प्रकार से जो है 400 से ज्यादा लोगों किसानों की वहां जान गई है, तो कहीं ना कहीं एक बड़ी जो चिंता का विषय वही है। और हाल ही में कोरोना है और तीसरे लहर की जो एक्सपर्ट्स राय बता रहे हैं कि तीसरी लहर आने वाली है, उसको लेकर भी चिंता की स्थिति बनी हुई है। कहीं ना कहीं अगर कुछ अनहोनी होती है तो इसकी जिम्मेवार कौन होगा, किसान नेता होंगे या फिर सरकार होगी? देखने वाली बड़ी बात है। कहीं ना कहीं सरकार को भी टेबल टॉक करनी पड़ेगी और किसानों को भी टेबल टॉक करनी पड़ेगी। बगैर टेबल टॉक किए इस आंदोलन का निष्कर्ष निकलना मुश्किल है नंदनी।
जी बिल्कुल रवि, और जब किसानों से इस विषय पर बात की जाए तो वो यही कहते हुए नजर आते हैं कि जो किसान नेता हैं, चाहे राकेश टिकैत हो, चाहे गुरनाम सिंह चढ़ूनी हो, कि सरकार भले ही हमें अभी नजरअंदाज कर रही हो, लेकिन जब चुनावों का वक्त होगा, चाहे उत्तर प्रदेश के चुनाव हो या केंद्र सरकार के चुनाव हो, तब तक हम जो है आंदोलन इसी तरीके से करते रहेंगे और हम सरकार बदलने के लिए लोगों को प्रेरित करेंगे, क्योंकि ये सरकार हमारी सुन नहीं रही है, ये किसानों की सुन नहीं रही है। तो जब इस तरह की बयानबाजी होती है तो कहीं ना कहीं तब एक कहा जा सकता है कि एक राजनीतिक एजेंडा जरूर नजर आता है कि चुनावों तक क्या इसी तरीके से आंदोलन करने का ब्लूप्रिंट इन किसान नेताओं ने तैयार कर लिया है। मतलब इन्हें खुद उम्मीद नहीं है कि कोई समाधान निकलेगा, ना ये समाधान के लिए आंदोलन की जो शुरुआत थी वो एक कह सकते हैं कि किसानों के लिए शुरू हुई और एजेंडा ये था इन 3 कृषि कानूनों की वापसी। लेकिन अब जब सरकार और किसानों के बीच में कोई बीच का रास्ता नहीं निकला तो अब चुनावों की बात की जाती है। तो जब यहाँ चुनावों की बात की जा रही है तो एक बात साफ है कि अब जो आंदोलन का एजेंडा है वो अपने मेन पर्पज से हटकर चुनाव पर फोकस कर रहा है कि यूपी में चुनाव होंगे तो हम विरोध करेंगे, सेंट्रल के चुनाव होंगे तो हम विरोध करेंगे। क्या रास्ता भटक गए हैं किसान नेता?
जी बिल्कुल नंदिनी, देखिए जिस प्रकार से किसान नेताओं के बयान आ रहे हैं, राजनीति से प्रेरित जो बयान है, उनकी तरफ से कुछ नेता उनको खारिज भी करते हैं, ये उनका निजी बयान कह के उस बयान से पल्ला भी झाड़ने का प्रयास करते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जो राजनीतिक कुछ ना कुछ इसमें स्मेल आनी शुरू हुई है, वो हालांकि यूपी चुनाव के बाद, जैसे यूपी चुनाव अगले साल यूपी चुनाव होने हैं, उसको देखते हुए कहीं ना कहीं आज बात करें हरियाणा और पंजाब के किसान तो लामबंद हैं, लेकिन यूपी के किसान आज भी बॉर्डरों पे उतनी संख्या में नहीं है जितने हरियाणा और पंजाब के हैं। इसी बात पे कल जब जो स्वराज इंडिया के संस्थापक थे योगेंद्र यादव, हमने उनसे सवाल किया तो कि कहीं ना कहीं जो यूपी का आंदोलन है वो हरियाणा और पंजाब से काफी पीछे है, फीका है। तो उन्होंने साफ तौर पे कहा कि आने वाला समय बताएगा, क्योंकि लंबे समय तक ये आंदोलन चलना है। तो कहीं ना कहीं वो लंबे समय तक का आंदोलन का मतलब कहीं ना कहीं राजनीति से प्रेरित होकर निकलता है और उसके बाद जो यूपी चुनाव।
जी, मतलब पहले से ही लंबे समय की प्लानिंग हो चुकी है। यहाँ समाधान की कोई नहीं सोच रहा, ना सरकार सोच रही है, ना ही किसान नेता सोच रहे हैं, और सिर्फ परेशान यहाँ पर जो हो रहे हैं वो हैं आम लोग, क्योंकि रास्ते ब्लॉक हैं, लोगों के बिजनेस ठप हो रहे हैं और आए दिन जिस तरह के प्रदर्शन होते हैं, रोड जाम और इस तरीके की स्थितियां बनती हैं उससे आम लोग ही प्रभावित होते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका रवि तमाम जानकारी के लिए। तो हम बार बार यही कहते हैं कि देखिए, किसी भी आंदोलन का जो निष्कर्ष है वो निकलना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। आंदोलन ऐसे ही नहीं चल सकता कि आपके आंदोलन का कोई सामने टारगेट ना हो या आप चुनावों का सोचकर जो है नेताओं का विरोध कर रहे हो। जो आंदोलन का मुख्य एजेंडा था आखिर उससे क्यों भटका जा रहा है? और सबसे बड़ी बात, क्या इसमें सबसे बड़ी गलती सरकार की है कि किसानों को बिना भरोसे में लिए ये कानून पारित हुए और उसके बाद जब कानून का विरोध लगातार हो रहा है तो सरकार उसको हैंडल कर पाने में असमर्थ है या सरकार जानबूझ के किसानों को नजरअंदाज कर रही है? हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ गए हैं किसानों के नेता प्रहलाद भारूखेड़ा। प्रहलाद जी, बहुत बहुत स्वागत आपका। लेकिन जिस तरीके की स्थिति आज है वो सवाल खड़ा होना लाजमी है सर कि जिस टारगेट के साथ आंदोलन शुरू हुआ था, अब आप लोग बात करते हैं कि आंदोलन लंबा चलेगा, चुनाव तक चलेगा, क्या वो टारगेट खत्म हो चुका है या वो एजेंडा खत्म हो चुका है? क्या रास्ता भटक गया है आंदोलन?
आंदोलन कोई रास्ता नहीं भटका है। आंदोलन जो है वो अपने सही तरीके से चल रहा है, पीसफुल तरीके से चल रहा है। लेकिन यहाँ की जो सरकारें हैं वो इतनी घमंडी सरकार है जो आज लाखों लोग सड़कों के ऊपर है और उनकी बात सुन नहीं रही है। जो सत्ता के अंदर लोग बैठे हैं वो इन्हीं लोगों के वोट से आज सत्ता के अंदर आए हैं और उस कुर्सी पर बैठ के ये जनता को भूल गए और कॉरपोरेट को लाभ पहुंचाने वाली नीतियां बनाने लगे हैं और देश को आज कॉरपोरेट के हवाले करने जा रहे हैं। तो आज देश का तमाम वर्ग जो है वो चाहे किसान है, मजदूर है, नौजवान है, छात्र है, दुकानदार है, दिहाड़ीदार है, हर आदमी जो है इस आंदोलन के सपोर्ट में है, समर्थन में है कि जब तक ये तीन कानून रद्द नहीं होंगे हम यूं ही इसी तरीके से अपना आंदोलन चलाते रहेंगे। आंदोलन बिल्कुल एकदम मजबूती के साथ चल रहा है। ये आपने देखा चंडीगढ़ के अंदर कितनी बड़ी संख्या के अंदर लोग आए जो ये कह रहे थे कि किसान तो आ नहीं रहा है, खेतों के अंदर है, या तो लोग कम हो गए हैं या लोग कोई कम नहीं हुए हैं। आज भी कहीं पर भी कोई प्रोग्राम रखा जाता है लाखों की संख्या के अंदर लोग इकट्ठे होके आते हैं और बहुत बड़ी मजबूती के साथ ये आंदोलन चल रहा है। जब तक ये सरकार हमारी बात नहीं मान लेती है, चाहे इस आंदोलन को हमें 2024 तक चलाना पड़े, क्योंकि ये जो मौजूदा सत्ता के अंदर बैठे हैं इनके पास जो कलम है वो 2024 तक है।
नहीं, आप 2024 की बात क्यों करते हैं सर?
ये देश के मालिक नहीं बन गए हैं, इनके ये देश के सेवक हैं, इनको चुनकर वहां पर
क्या सरकार बदलना आपका एजेंडा हो गया है अब? क्या सरकार बदलना अब आपका एजेंडा हो गया है?
हम क्या करेंगे? हमारी जो सत्ता में बैठे हैं वो नहीं मान रहे हैं तो क्या करेंगे हम? फिर क्या करेंगे? उनको तो कुर्सी से हटाना ही पड़ेगा। आज जिनको कुर्सी के ऊपर बैठाया है वो लोग जब जनता की बात नहीं सुन रहे हैं तो जनता के पास ये राइट है, जनता उनको कुर्सी से नीचे उतार देगी और कुर्सी पर तो वही बैठेगा जो जनता की बात को सुनेगा।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया प्रहलाद भारूखेड़ा जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो यही सवाल हम इसलिए करते हैं क्योंकि जब भी हम किसान नेताओं से बात करते हैं इन दिनों तो वो 2024 की बात करते हैं। क्या 2024 तक उन्होंने तय कर लिया है कि वो समाधान के लिए आगे नहीं बढ़ेंगे? 2024 तक की जो है भविष्यवाणी कैसे की जा सकती है? क्या अब इसके पीछे राजनीतिक एजेंडा हो चुका है सरकार को हराने का? और सबसे बड़ी बात, क्या ये जो नाकामी है ये सरकार की सामने आई है कि आप एक वर्ग को जो इस देश का देवता कहा जाता है, जिसे अन्नदाता कहा जाता है, आप उस वर्ग की नाराजगी को दूर करने में आखिर क्यों असमर्थ हुए? इन्हीं सवालों के साथ इस बुलेटिन में।